नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है bal vikas CDP class number third में बाई jaiswal sir। साथियों, इसके पहले सेकंड क्लास कंप्लीट हो चुकी है, जिसमें प्रत्येक क्लास में हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्न कर रहे हैं, यानी फर्स्ट और सेकंड क्लास दोनों को मिलाकर टोटल 60 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे और आज की थर्ड क्लास मिला के टोटल 90 प्रश्न जो है हम कंप्लीट करेंगे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। क्योंकि शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना है bal vikas CDP child development and pedagogy की जो महत्वपूर्ण टॉपिक होता है, महत्वपूर्ण सब्जेक्ट होता है। आपके 30 महत्वपूर्ण यहाँ पे से प्रश्न पूछे जाते हैं और 30 में से सिलेक्शन के लिए 25 प्लस लाना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके लिए लाना है तो प्रत्येक क्लास का आंसर, प्रत्येक क्लास के क्वेश्चनों का आंसर फीडबैक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसके पहले क्लासेज की लिंक आपको ऑलरेडी दे दी गई है। चलिए शुरुआत करते हैं, 30 प्रश्नों की बात करेंगे। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। पूर्वग्राही किशोर किशोरी अपनी किसके प्रति कठोर होंगे? समस्या के प्रति, जीवन शैली के प्रति, संपत्र के, ए, संप्रत्यय के प्रति या वास्तविकता के प्रति की बात करेंगे। देखिए, पूर्वग्राही की बात कर रहे हैं। पूर्वग्राही मतलब सभी समझ गए होंगे, किशोर किशोरी जो होते हैं अपनी किसके प्रति कठोर होते हैं, तो अपनी समस्या के प्रति कठोर होते हैं। जी हाँ साथियों, पूर्वग्राही का तात्पर्य होता है किसी कार्य, व्यवस्था, ज्ञान या व्यक्ति आदि के विषय में पहले से ही बनी हुई कोई विशेष धारणा तथा उसका पालन करना होता है। और इस प्रकार पूर्वग्राही किशोर किशोरी अपनी समस्याओं के प्रति जो है कठोर होते हैं। दूसरा प्रश्न जो स्क्रीन पर दिया गया है कि समान लिंग मित्रता के दौरान प्रबलित होती है। जी हाँ, समान लिंग मित्रता के दौरान जो प्रबलित होती है वह प्रारंभिक किशोरावस्था में प्रबलित होती है, प्रारंभिक बचपन में, मध्य किशोरावस्था में या मध्य बचपन पर होती है। सभी कमेंट कीजिएगा। समान लिंग मित्रता के दौरान जो है जो प्रबलित होती है वह सभी परिचित होंगे। हम बात करेंगे प्रारंभिक किशोरावस्था, अर्थात 12 से लेके 16 वर्ष तक या पंद्रह दस, पंद्रह वर्ष तक की जो अवस्था होती है, ठीक है, इसमें समान लिंग मित्रता प्रबलित होती है, प्रारंभिक किशोरावस्था में होती है। तीसरा प्रश्न जो दिया गया है, उचित यौन शिक्षा खाली स्थान किस अवस्था पर प्रदान की जानी चाहिए? बाल्यकाल पर, किशोरावस्था पर, वयस्क पर या प्रारंभिक बालक पर की जानी चाहिए। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, हम बात करेंगे किशोरावस्था, अर्थात 12 से लेके 18 वर्ष तक की अवस्था की बात करेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर साथियों सही हो जाएगा। सभी कमेंट कीजिएगा, प्रत्येक भाई बहन शिक्षा बंधु जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, सिलेक्शन को 101% पक्का करना, अपने सिलेबस के अनुसार जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग बिल्कुल फुल तैयारी करना, शून्य से शिखर की तैयारी करना, सिलेक्शन की तैयारी करना, सभी का welcome अभिनंदन जायसवाल कर रहे हैं। जी हाँ, आप सभी का स्वागत है।
चौथा प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है, मनुष्य की वह ग्रंथि जो पिट्यूटरी ग्रंथि को नियंत्रित करती है तथा शरीर के समान व सादृश्य वृद्धि को भी नियंत्रित करती है, वह कौन सी ग्रंथि कहला जाएगी? तो आप सभी परिचित हैं। देखिए, मनुष्य की वह ग्रंथि जो पिट्यूटरी ग्रंथि को नियंत्रित भी करे और शरीर के समान व सादृश्य वृद्धि को भी नियंत्रित करे, तो ना तो आपका यौन ग्रंथि कहलाती है, ना ही आपकी थायराइड, ना ही मूत्र। तो इनमें से जो डी ऑप्शन दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो बात आती है कि कौन सी ग्रंथि हो जाएगी। देखिए साथियों, एक ग्रंथि जो होता है वह एक अंग है जो शरीर में एक विशिष्ट कार्य करने वाले पदार्थों का उत्पादन और रिलीज करता है। क्या करता है? उत्पादन और रिलीज करता है। ग्रंथियां दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है एक्सोक्राइन ग्रंथियां, ऐसी ग्रंथियां जो अपने उत्पाद को एक ही वाहिनी में स्रावित करती है। जी हाँ, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया है, एक्सोक्राइन ग्रंथि। ऐसी ग्रंथियां जो अपने उत्पाद को एक वाहिनी में स्रावित करती है। फॉर एग्जाम्पल, लार ग्रंथि लार को लार वाहिनी में स्रावित करती है, ये क्या कहलाएगी? एक्सोक्राइन ग्रंथियां कहला जाएगी। दूसरी होती है आपकी अंतःस्रावी ग्रंथियां, वे ग्रंथियां जो अपने उत्पाद को सीधे रक्त में स्रावित करती है। जी हाँ, अपने उत्पाद को सीधे डायरेक्टली रक्त में स्रावित करती है। अंतःस्रावी जो ग्रंथियां होती हैं इनमें कोई नलिकाएं नहीं होती, ये भी ध्यान देना है, ठीक है। अंतःस्रावी जो ग्रंथियां इनमें कोई नलिकाएं नहीं होती हैं। अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा स्रावित रासायनिक पदार्थ को हार्मोन कहा जाता है। हार्मोन किसको कहा जाता है? अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित जो रासायनिक पदार्थ होता है इसको हार्मोन कहा जाता है। ये हार्मोन रक्त के माध्यम से यात्रा करते हैं और संबंधित शरीर के हिस्से पर कार्य करते हैं, और हार्मोन एक प्रकार का रासायनिक संदेश वाहक होता है। प्रश्न आ गया कि हमारे शरीर में जो है एक रासायनिक संदेश वाहक कौन होता है? वह आपका हार्मोन होता है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि सामान्यतः लड़के व लड़कियों को में जो है शारीरिक विकास की निम्नलिखित विशेषता जो है प्रेक्षित की जाती है। जी हाँ, समान आयु में दोनों में समान विकास होता है। लड़के शारीरिक विकास में दो वर्ष आगे होते हैं, लड़कियां शरीर विकास में दो तीन वर्ष आगे होती हैं, या लड़कियां लड़कों से पाँच वर्ष पीछे होते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है, प्यारा सा प्रश्न है, प्यारा सा फीडबैक चाहेंगे। तो सामान्यतः लड़के और लड़कियों में जो शारीरिक विकास की जो विशेषता प्रेक्षित की जाती है वह शारीरिक विकास या लड़कियां शारीरिक विकास में दो तीन वर्ष आगे होती हैं, ठीक है। लड़की का मान लीजिए बारह, लगभग बारह से चौदह वर्ष तक में शारीरिक विकास कंप्लीट हो जाता है, जबकि बालकों में, लड़कों में क्या होता है आपके पंद्रह चौदह से लेके सोलह वर्ष तक के आसपास की बात करेंगे तो लगभग दो तीन वर्षों का फर्क आता है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे।
अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है साथियों कि यौन परिपक्वता में महत्वपूर्ण हाथ किसका होता है? पीयूष ग्रंथि का, उपवृक्क ग्रंथि का, गल ग्रंथि का या उपगल ग्रंथि का होता है। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, प्यारे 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 भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, सिलेक्शन को 101% पक्का, पक्का करना, शून्य से शिखर की तैयारी करना, सभी कमेंट कीजिएगा। यौन परिपक्वता में महत्वपूर्ण जो हाथ होता है वह होता है पीयूष ग्रंथि का, जिसका हम बात भी कर चुके हैं, जिक्र भी कर चुके हैं और डिटेल के साथ डिस्कस भी कर चुके हैं। देखिए साथियों, आपके मस्तिष्क में एक क्षेत्र होता है जिसे हाइपोथैलेमस कहा जाता है। वह पिट्यूटरी ग्रंथि अर्थात पिट्यूटरी ग्लैंड मस्तिष्क के आधार के पास एक मटर के आकार की ग्रंथि होती है जिसे हम पिट्यूटरी ग्रंथि कहते हैं, को जो है उस हार्मोन को रिलीज करने का संकेत देता है जो मैक्स हार्मोन बनाने के लिए अंडाशय जो होता है, ठीक है, और अंडकोश जो होता है उनको उत्तेजित करता है। तो कौन करता है आप सभी समझ गए होंगे, ठीक है, मुझे बोलने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अंडाशय और अंडकोश की बात करेंगे, ठीक है। चलिए बात करेंगे आपके सातवें प्रश्न की, जो कि सिलेक्शन के लिए संभावित प्रश्न है। आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है कि नवजात शिशु का भार होता है छः पाउंड, सात पाउंड, आठ पाउंड, नौ पाउंड होता है। अब ये पाउंड क्या है साथियों, सभी कमेंट करके बताइएगा। नवजात शिशु का भार अगर औसतन देखा जाए तो सात पाउंड होता है। जी हाँ, जन्म के समय भार का जो है छः से सात प्रतिशत वजन प्रथम सात दिनों में घट जाता है, परंतु दसवें दिन का अधिकांश शिशु अपना पूर्ण वजन प्राप्त कर लेता है। किस तरह शिशु के रोने से फेफड़ों पर हवा भर जाती है और शिशु श्वसन क्रिया आरंभ कर देता है। सामान्यतः शिशु सोलह से अठारह घंटे तक सोता है। शारीरिक दशाएं क्या होती है? नवजात शिशु का वजन जो है पाँच दशमलव पाँच से लेकर नौ दशमलव पाँच पाउंड होता है, लेकिन औसतन सात पाउंड माना गया है। या वजन में दो दशमलव पाँच ढाई किलो से लेके, ठीक है, चार किलो तीन सौ ग्राम के आसपास होता है। और लंबाई अगर पूछा जाए, लंबाई पूछा गया है ctet 2021 के एग्जाम में कि नवजात शिशु का लगभग लंबाई कितनी होती है, तो उन्नीस सौ बाईस इंच होती है और सेंटीमीटर में अड़तालीस से छप्पन सेंटीमीटर, ठीक है। तो ऑप्शन शायद बीस दिया गया था, ठीक है, बीस दिया गया था, चालीस, पंद्रह, ऐसे कुछ ऑप्शन दिया गया, तो बीस वाला हमारा सही था, ठीक है। तो इसका जो है पूरा शरीर वर्निक्स से केसोसा, जिसे हम एक ग्रीसी पदार्थ जो गर्भ, गर्भकाल में विकसित होता है, इसकी बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे अगले प्रश्न की। आई होप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके समझ गए होंगे। अगला प्रश्न है, शरीर के आकार में वृद्धि होती है, क्यों होती है? हमारे मन में प्रश्न आते हैं, अधिकतर बच्चों के मन में प्रश्न होते हैं। जब आप एक शिक्षक बनेंगे, अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, तो आप ये बताइए, कोई बच्चा अगर आपसे पूछ लेता है कि सर या मैम ये बताइए कि शरीर के के आकार में वृद्धि क्यों होती है, शारीरिक और गत्यात्मक विकास, संवेगात्मक विकास, संज्ञानात्मक विकास या नैतिक विकास। क्योंकि शारीरिक और गत्यात्मक विकास की वृद्धि होती है। शारीरिक और गत्यात्मक विकास की जब वृद्धि होती है तो शरीर में आकार की भी वृद्धि होती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। शारीरिक वृद्धि का महत्वपूर्ण लक्षण यह होता है कि शिशु के संपूर्ण शरीर आकार में परिवर्तन होता है। शैशवावस्था में यह परिवर्तन तीव्र गति से होता है और एक वर्ष की आयु में शिशु की लंबाई में 50% की वृद्धि होती है। जी हाँ, एक वर्ष की आयु में जो है शिशु की लंबाई में कितने प्रतिशत वृद्धि हो जाती है तो 50% वृद्धि हो जाती है तथा दूसरे वर्ष जो है 75 वर्ष की और इसी स्वरूप में शारीरिक भार में वृद्धि होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा कि एक वर्ष की आयु में शिशु की लंबाई 50% तक बढ़ती है तथा दूसरे वर्ष तक के 75% तक बढ़ती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं? आप सभी परिचित हैं कि शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक वंशानुक्रम भी होता है, वातावरण भी होता है और खेल और व्यायाम भी होता है। तो उपरोक्त सभी जो हमारा ऑप्शन दिया गया वह हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहा जाता है। तत्परता कहा जाता है, अभिवृद्धि कहा जाता है, गतिशील कहा जाता है या अनुवांशिकता कहा जाता है। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए शारीरिक वृद्धि और विकास की बात करेंगे तो शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहा जाता है? अभिवृद्धि कहा जाता है। यहाँ पर आप लोगों का साथियों बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो किसी भी प्रश्न पर आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है। jaiswal sir स्वागत अभिनंदन करते हैं। निम्नलिखित में से किसको मुख्य अधिकारी या ग्रंथि कहते हैं? तो सभी परिचित होंगे। हम बात करेंगे पीयूष ग्रंथि। जी हाँ साथियों, पीयूष ग्रंथि को अधिकारी या मुख्य ग्रंथि कहा जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी यानी स्टेप्स कान की होती है, जो अंदर होती है कान के, कान के बीच में होती है, इनमें से नहीं होती है या कान के बाहर होती है। तो मानव शरीर में जो सबसे छोटी हड्डी यानी स्टेप्स जो होती है कान में होती है और वह कान के बीच में होती है। ये आपको नोट कर लेना है। देखिए काफ़ी बार पूछा जाता था पहले कि सबसे छोटी हड्डी का कहाँ पर होती है, तो कान में होती है, उसका नाम बताइए, स्टेप्स होता है। लेकिन अब इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ये स्टेप्स होता है लेकिन कान के अंदर होता है, बाहर होता है, बीच में होता है, कहाँ होता है? तो ये बीच में होता है। ठीक है, बी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। Telegram notes, Telegram channel, Telegram group से जरूर जुड़िएगा। टेलीग्राम jaiswal coaching centre से लिंक दे दिया गया है, फ्री पीडीएफ फाइल नोट्स वहां पे प्राप्त कीजिए। साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पर अपने TT family jaiswal coaching centre को फॉलो नहीं किया तो जरूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आगामी एग्जाम टीटी से रिलेटेड, शिक्षक भर्ती से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको वहाँ पे जानकारी मिलती रहेगी।
साथियों, निम्नलिखित में से कौन सी एक बालक की मनोगत्यात्मक गतिविधि नहीं है? खेलना हो गया, गेंद फेंकना हो गया, लिखना हो गया, सोचना हो गया। देखिए सभी आप परिचित हैं कि एक बालक की जो है मनोगत्यात्मक गतिविधि जो होती है वह खेलना भी होता है, गेंद फेंकना होता है, लिखना होता है। लेकिन मनोगत्यात्मक गतिविधि की अगर बात करें तो चिंतन हो गया या आपका सोचना। चिंतन और सोचना जो है बालक के मनोगत्यात्मक गतिविधि नहीं होता है, क्योंकि देखिए हमेशा हम क्या करते हैं, देखिए मनोगत्यात्मक शब्द आता है तो हम सोचते हैं मन और गति से संबंधित है तो सोचना हो जाएगा, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। एक बालक की मनोगत्यात्मक जो गतिविधि होती है वह खेलना होता है, गेंद फेंकना होता है, लिखना होता है, लेकिन सोचना या चिंतन करना नहीं होता है, ठीक है। मनोगत्यात्मक गतिविधि को पेशी या शारीरिक गतिविधि के रूप में परिभाषित किया गया है। किसके? पेशी या शारीरिक गतिविधि के रूप में, जो एक मानसिक घटक के लिए माध्यमिक या आश्रित होता है और प्रायः जो है गैर लक्ष्य निर्देशित भी होता है। यह मानसिक गतिविधि के प्रबुद्ध नियंत्रण के अंतर्गत मांसपेशियों के कार्य और शरीर में गतिविधियों की उत्पत्ति को संदर्भित करती है। यह पेशी कौशल जैसे गतिविधि, समन्वय, संशोधन, निपुणता, अनुग्रह, शक्ति और गति द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। उदाहरण के तौर पर अगर जाने की कार चलाना, आंख और हाथ समन्वय कार्य जैसे सिलाई करना, ठीक है, एंड गेंद फेंकना, टाइप करना, ठीक है, जो खराद मशीन होती है उसको चलाना, तुरही बजाना, ये सारे क्या होते हैं, ये सारे आपके मनोगत्यात्मक गतिविधि के अंतर्गत आ जाते हैं। अगला प्रश्न है, श्रीमती कुमार का पहला बच्चा दस महीने में चलने लगा, उनका दूसरा बच्चा बारह महीने का है और अभी भी नहीं चल रहा है। मतलब दो बच्चों की तुलना क्या कर दी गई है कि दस महीने का एक बच्चा है चल पा रहा है, दूसरा बच्चा बारह महीने का फिर भी नहीं चल पा रहा है। तो वह दुखी या चिंतित नहीं है। क्यों चिंतित नहीं है, दुखी नहीं है? कि उनके पति ने कहा है कि जब तक वे चौदह महीने के नहीं हुए थे उन्होंने चलना शुरू नहीं किया था। यानी पुराने के एग्जाम्पल ले लिया गया कि मैं भी ऐसा था, घरों में ऐसा होता है ना, कह देते हैं अरे मैं भी ऐसा था, चौदह महीने का मैं भी था लेकिन फिर भी मैं चलना नहीं शुरू किया था, ठीक है। या हम कह सकते हैं कि वह जानती थी कि वह जितना अधिक इंतजार करेंगी उतना ही अधिक उसके पैर चलने के लिए मजबूत हो जाएंगे। या हम ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे कि एक पड़ोसी का लड़का भी है जो अठारह महीने का है फिर भी नहीं चल रहा है। दूसरे के एग्जाम्पल देख लेते हैं। लेकिन यहाँ पे प्रश्न पूछा जा रहा है कि क्यों की क्यों दुखी क्यों नहीं है कि आप मान लीजिए दो बच्चे हैं आपके घर में, एक ही माता पिता के, और एक बच्चा दस महीने का जो बिल्कुल चल रहा है, दौड़ रहा है, खिलखिला रहा है, लेकिन बारह महीने का बच्चा चल नहीं पा रहा है, तो उसके माता पिता दुखी नहीं है। क्यों नहीं दुखी हैं? क्योंकि वह जानती है कि चलने के विकास के लिए वह अभी भी सामान्य समयबद्ध के अंदर है, इसलिए वह दुखी नहीं है।
डी ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को सही कर लेना है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। पंद्रहवां प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा किसी बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक नहीं है। देखिए व्यक्तिगत कारक देखिए कौन कौन होता है, स्वास्थ्य होता है, संवेग होता है, बुद्धि होती है। लेकिन बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला जो मित्र मंडली है ये व्यक्तिगत कारक नहीं होता। और भी होते हैं कि बच्चे के सामाजिक विकास को जो प्रभावित करने वाले कारक होते हैं वह होते हैं वंशानुक्रम। वंशानुक्रम बालक की अनेक योग्यताएं निर्धारित करता है, शारीरिक विकास होता है, संवेगात्मक विकास होता है, परिवार होता है, माता-पिता का दृष्टिकोण होता है, माता-पिता की आर्थिक स्थिति होती है, विद्यालय का वातावरण होता है, शिक्षा का मानसिक स्वास्थ्य होता है। लेकिन यहाँ पे आपका मित्र मंडली नहीं होगा। ठीक है, चलिए आई होप सभी प्यारे में समझ गए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी शिक्षक बंधुओं का। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। इनमें से किसका मिलान सही दिया गया है? शरीरी विकास का संबंध क्या वातावरण से है? संज्ञानात्मक विकास का संबंध परिपक्वता से है? सामाजिक विकास का वातावरण से है या संवेगात्मक विकास का परिपक्वता से है? सभी कमेंट करके बताइए कौन सा मिलान सही दिया गया है। जी हाँ, देखिए सामाजिक विकास का संबंध वातावरण से होता है। सामाजिक विकास, देखिए समाज का विकास कैसे होता है बच्चे का, वातावरण, जो जहाँ बच्चा रह रहा है, जो सीख रहा है, देख रहा है, ठीक है, तो सामाजिक विकास वातावरण से संबंधित है। बाकी आपका शारीरिक विकास जो है, ठीक है, गत्यात्मक से संबंधित है, ठीक है, आपके वातावरण से नहीं होता है। और भी होते हैं लेकिन वातावरण नहीं पहुंचते। संज्ञानात्मक विकास परिपक्वता से संबंधित है, ये भी आपका नहीं है। संवेगात्मक विकास भी परिपक्वता से संबंधित नहीं है, ना ही संज्ञानात्मक है ना ही संवेगात्मक है। लेकिन सामाजिक विकास जो है वातावरण से संबंधित है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। बच्चे का सामाजिक विकास वास्तव में प्रारंभ होता है विद्यालय पूर्व अवस्था में, शैशवावस्था में, पूर्व बाल्यावस्था में या उत्तर बाल्यावस्था में होता है। देखिए किसी भी बच्चे का जो सामाजिक विकास होता है वास्तव में जो प्रारंभ होता है वह होता है उत्तर बाल्यावस्था। और उत्तर बाल्यावस्था हम कई बार जिक्र बता चुके हैं, नौ से बारह वर्ष तक की अवस्था उत्तर बाल्यावस्था कहलाती है और आपके छः से लेकर नौ वर्ष तक की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि बालक का सामाजिक विकास प्रभावित होता है सामाजिक आर्थिक स्तर से, विद्यालय से, परिवार से या इनमें सभी से। देखिए किसी भी बालक का जो सामाजिक विकास प्रभावित होता है सामाजिक आर्थिक स्तर से भी होता है, विद्यालय से भी होता है, परिवार से भी होता है, अर्थात इन सभी से होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आप लोगों को सही कर लेना है, करेक्ट कर लेना है। <clears throat> आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे प्रश्न दिया गया है कि बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन है? आर्थिक तत्व हो गया, सामाजिक पर्यावरणीय तत्व हो गया, शारीरिक तत्व हो गया, वंशानुगत तत्व हो गया। ये ऑप्शंस दिए गए हैं ए बी सी डी, चार ऑप्शंस आपके दिए गए हैं। तो बच्चे के सामाजिक विकास को जो प्रभावित करने वाला कारक होता है वह होता है सामाजिक और पर्यावरणीय तत्व हो जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही कर लेना है। सामाजिक विकास से तात्पर्य किसी व्यक्ति के विकास से जैसे वह समाज का एक उपयोगी सदस्य बन जाता है। सामाजिक विकास समूह के मानकों के अनुरूप सीखने की एक प्रक्रिया को कहा जाता है। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मानसिक वृद्धि और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? तो आप सभी परिचित हैं कि सीखना तथा परिपक्वन, ये कई बार पूछा गया प्रश्न है। सीखना और परिपक्वन ये दोनों ऐसे हैं जो मानसिक वृद्धि और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सीखना और परिपक्वन दोनों, सी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा जो है मानसिकता के सिद्धांत का सबसे अच्छा वर्णन करता है? स्थिर मानसिकता विराम, फिक्स माइंडसेट स्टाफ को बदलना नहीं जा सकता। स्थिर मानसिकता, फिक्स्ड माइंडसेट केवल असफलता देती है। प्रौढ़ मानसिकता बुद्धि को परिभाषित करता है। प्रौढ़ मानसिकता असफलता को एक मामूली रुकावट के रूप में देखती है, सुधारने और विकसित होने का अवसर भी देती है। देखिए यहाँ पे मानसिकता के सिद्धांत का सबसे अच्छा वर्णन आपका ऑप्शन नंबर डी कर रहा है, क्योंकि प्रौढ़ जो होते हैं, प्रौढ़ मानसिकता जो होती है वह असफलता की एक मामूली रुकावट के रूप में देखती है, सुधारने और विकसित होने में वह अवसर देती है। प्रौढ़ मानसिकता की बात करेंगे। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो बहुत ही अच्छा पूछा जाए कि मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन हैं? तो सभी परिचित हैं कि कई बार पूछा गया है। वंशानुक्रम, परिवार का वातावरण, परिवार की सामाजिक स्थिति, ये तीनों जो है मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले। ठीक है, परिवार का वातावरण, अगर आप देखिए परिवार हमेशा टेंशन, लड़ाई झगड़ा होता तो किसी भी बच्चे का मानसिक विकास प्रभावित होता है। परिवार की स्थिति अगर सही नहीं है वो उसमें भी मानसिक विकास प्रभावित होता है, क्योंकि बच्चा तुलना करता है, किसी दूसरे का देखता है, ठीक, अपना देखता है, तो कहीं ना कहीं उसकी मानसिक विकास प्रभावित होती है और वंशानुक्रम भी होता है। ठीक है, तो आई होप आप समझ गए होंगे। डी ऑप्शन को हम यहाँ पे सही कर लेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। इनमें से किसकी भूमिका जो है पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है? अध्यापकों की, संगी साथियों की, पड़ोसियों की, माता-पिता की। तो साथियों किसकी भूमिका जो है पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक होती है? तो आप सभी परिचित हैं माता-पिता, क्योंकि पूर्व बाल्यावस्था में पूछा जा रहा है। तो पूर्व बाल्यावस्था मतलब क्या होता है? छः से लेकर नौ वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। तो इस अवस्था में बालक जो है संवेगात्मक विकास हेतु जो महत्वपूर्ण होता है वह होते हैं माता-पिता। ठीक है, डी ऑप्शन को सही कर लेना है। कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। कोई भी नाराज हो सकता है, यह आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में, सही समय पर, सही उद्देश्य के लिए तथा सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं है। यह संबंधित किससे हो जाएगा? तो यह आपका संवेगात्मक विकास से संबंधित हो जाएगा। किसी भी पूछने, जांचने, देखने, परखने की जरूरत ही नहीं है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा जा रहा है साथियों कि खेल के माध्यम से बालक अपने संवेगों पर नियंत्रण करना सीख जाता है, तो यह विकास इनमें से कौन सा कहला जाता है? तो बच्चा किसके माध्यम से जो है संवेगों पर नियंत्रण करना सीख रहा है? खेल के माध्यम से सीख रहा है। तो ये जो खेल के माध्यम से सीख रहा है तो मतलब कौन सा हमारा ये कहला जाएगा? तो ये हमारा कहला जाएगा संवेगात्मक विकास। खेल के माध्यम से बालक अपने किस पर नियंत्रण करना सीख रहा है? संवेगों पर नियंत्रण सीख रहा है, इसलिए कहलाया जाएगा संवेगात्मक विकास। क्योंकि बच्चा किस पर नियंत्रण सीख रहा है? संवेगों पर। तो ये जो विकास कहला जाएगा वह आपका संवेगात्मक विकास कहला जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। क्योंकि आप सभी परिचित हैं कि विभिन्न प्रकार के खेल जो होते हैं बच्चों के संपूर्ण विकास में सहायक होते हैं। खेल से बच्चों में शारीरिक विकास होता है, संज्ञानात्मक विकास भी होता है और आपका संवेगात्मक विकास भी होता है। सामाजिक विकास एवं नैतिक विकास को बढ़ावा भी मिलता है, किंतु अभिभावकों की खेल के प्रति नकारात्मक अभिवृत्ति एवं क्रियाकलाप ने बुरी तरह से प्रभावित कर दिया है। ठीक है, अभी, अ, कुछ अभिभावकों की होती है नकारात्मक प्रवृत्ति होती है खेल के माध्यम से। ठीक है, तो कहते हैं ना कि खेलोगे कूदोगे तो बिगड़ जाओगे, पढ़ोगे लिखोगे तो संभल जाओगे। ठीक है, ऐसे जो पुरानी कहावतें हैं। अगला प्रश्न है, व्यापक वफादारी दया भावना में वृद्धि व मानसिक स्थिति में उतार चढ़ाव जो संबंधित होता है किससे होता है? तो व्यापक वफादारी दया भावना में वृद्धि व मानसिक स्थिति स्थिति में अगर उतार चढ़ाव हो रहा है मतलब संवेगात्मक विकास की विशेषताओं से संबंधित हो जाएगा। भाई व्यापक वफादारी अगर आप कर रहे हैं, दया भावना में वृद्धि है, मानसिक स्थिति में आपका उतार चढ़ाव जो होता है यह संवेगात्मक विकास की विशेषताएं ही कहलाती हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला कारक कौन कौन सा है आपका? शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक योग्यता, थकान या ये सभी की बात करेंगे। देखिए संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक योग्यता, थकान, ये तीनों हो जाएंगे। क्योंकि देखिए अगर आपका शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो मा-, संवेगात्मक विकास प्रभावित होगा। अगर आप मानसिक योग्यता आपकी कमी है, मानसिक योग्यता में कहीं ना कहीं दिक्कत आ रही तो आपका संवेगात्मक विकास प्रभावित होगा। आपको हमेशा थकान है, ठीक है, अपने आप को क्या है एक आलसी प्रवृत्ति मानते हैं। आलसी अगर व्यक्ति है, बालक है, बच्चा है, कोई भी है, तो संवेगात्मक विकास प्रभावित होगा। अर्थात डी ऑप्शन को हम यहाँ पे सही कर लेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। एक बच्चा ईर्ष्या का प्रदर्शन करता है छः माह की आयु में, बारह माह की आयु में, अठारह माह की आयु में या चौबीस माह की आयु में करता है। तो कोई भी बच्चा जो है ईर्ष्या का प्रदर्शन, और प्रदर्शन आप सभी लोग जानते हैं करता है, यहाँ पे परिपक्वता की नहीं बात कर रहे हैं कि बच्चा बिल्कुल पूरी तरह से ईर्ष्या का प्रदर्शन करने लगता है। तो बच्चा जब लगभग मान लीजिए अठारह माह की आयु में, अठारह माह की आयु में बच्चे का जो है ईर्ष्या का प्रदर्शन करना शुरू कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। कहीं कहीं जगह आपको चौबीस माह भी मिलेगा, लेकिन प्रदर्शन की अगर बात करें तो अठारह माह सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या होता है? तो किसी भी बच्चे में नैतिकता की अगर स्थापना करना है तो उनमें जो सर्वोत्तम मार्ग होना चाहिए उन्हें शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना, क्योंकि नैतिकता की बात करेंगे और जब भी नैतिकता की बात की जाती है कोहलबर्ग का जिक्र आ ही जाता है। जी हाँ, नैतिकता का सिद्धांत। बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है कि शिक्षा का आदर्श रूप में व्यवहार करना। यहाँ पे बी ऑप्शन को सही कर लेना है। और इस क्लास का तीसवां प्रश्न है क्लास नंबर थ्री का कि बच्चों के अच्छे चरित्र निर्माण के लिए क्या हो सकता है। तो बच्चे में अगर अच्छे चरित्र का निर्माण करना है तो पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए, चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान दिए जाने चाहिए, कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके, या महापुरुषों की जीवनी बच्चों की पढ़ाई जानी चाहिए। तो बच्चों के अच्छे चरित्र का जो निर्माण होता है वह कक्षा गत कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में उसके सहायता मिल सके। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रत्येक प्रश्न को अटेंड किया आपने, आपने फीडबैक किया, बहुत ही अच्छा। सभी शिक्षक बंधुओं का, प्रत्येक भाई बहन गृहिणी का, सभी का अभिनंदन स्वागत है क्लास नंबर थ्री में। और आइए इवनिंग में आपके पर्यावरण ईवीएस की क्लास करते हैं। ईवीएस की क्लास भी आपकी लगभग दो क्लास कंप्लीट हो चुकी है, तो कल से हमारी, परसों से हमारी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग शिक्षक भर्ती एग्जाम 2022 की बात करेंगे। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। जल्दी आपके मिलते हैं अगली क्लास पर। तब तक के लिए सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें। गर्मी आ चुकी है, ठंडा पानी, कूल कूल पानी पिएं और गर्मी को दूर भगाएं। अपने स्वास्थ्य को तरोताज़ा बनाएं और पढ़ाई जारी रखें, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। धन्यवाद सभी का।